Hi guys, see Devang Maheshwari this side. Acrysil limited एक ऐसा स्टॉक रहा है जो कोरोना वायरस क्रैश के बाद ऑलमोस्ट सिक्स टाइम्स हो गया। ये एक ऐसी ग्रोथ कंपनी का एग्जांपल है जिसने काफी वेल्थ क्रिएट करा है। बात करें अगर हम पिछले तीन साल की ग्रोथ रेट्स की कंपनी की, तो कंपनी ने अराउंड 24% सीएजीआर की ग्रोथ रेट से सेल्स में ग्रो करा है और 55% प्रॉफिट ग्रोथ। साथ में अगर पिछले तीन साल का अगर हम प्राइस ग्रोथ देखें तो वो 86% तक का रहा है। चलिए ये सब तो पास्ट की बात हो गई, बात करते हैं क्या अब एक्रिसिल में करना चाहिए, क्या सही समय है एक्रिसिल को खरीदने का या यहाँ पे एक कॉशियस होना चाहिए। ये अभी आपकी स्क्रीन पर जो है एक्रिसिल का weekly chart, detailed trend analysis करेंगे हम, समझेंगे किस तरीके से आपको कोई भी स्टॉक को एनालाइज करना है जिससे कि आप खुद भी ये चीज बाद में कर पाए किसी भी स्टॉक के साथ। ये वीकली चार्ट है, अगर हम देखें एक्रिसिल में, और चलिए पहले मंथली चार्ट को देख लेते हैं क्योंकि काफी लंबा हो रहा है। तो अगर हम देखें तो स्टॉक एक बहुत बड़े कंसोलिडेशन से था अराउंड 2015। ये जो 2015 का लेवल था, यहाँ से स्टॉक एक कंसोलिडेशन मोड में चला गया 2020 तक, पांच साल तक। इन पांच साल तक स्टॉक ने कुछ नहीं करा और उसके बाद आप देखेंगे एक फाइनल अच्छा ब्रेकआउट कोरोना वायरस क्रैश के बाद आया, जो कि था अक्टूबर और नवंबर 2020 में। बहुत अच्छी वॉल्यूम्स के साथ ये ब्रेकआउट आया था। ठीक है, बात करते हैं वीकली चार्ट पे, तो ये रहे वो ब्रेकआउट्स जो स्टॉक में आए अराउंड 132 रुपीस के प्राइस लेवल से। इसके बाद स्टॉक देखे तो एक तरफा मूव स्टॉक में चला है। स्टॉक का टॉप तक देखे तो 605% यानी कि 7 टाइम्स स्टॉक ओवरऑल हो गया है बहुत ही शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में। Around one year, one year, two months, three months में स्टॉक 7 टाइम्स, तो ह्यूज वेल्थ क्रिएशन। क्या ये वेल्थ क्रिएशन आगे भी ऐसी चलती रहेगी कि इतने शॉर्ट टाइम में इतना अच्छा रिटर्न मिल जाएगा वापस से? चलिए देखते हैं। अब हम समझते हैं पूरी ट्रेंड को। अगर हम बेस काउंटिंग करें शुरुआत से, जहां से ये ट्रेंड ने पिकअप करा, तो ओवरऑल ब्रेकआउट तो यहां पर आया, ट्रेंड का पिकअप देखेंगे तो हम ट्रेंड का पिकअप यहां से ही कहीं आ गया था। तो ये फर्स्ट बेस है एंड, uh, जहां पे से स्टॉक ने स्टार्ट करा रन, ओवरऑल फाइनल जो ब्रेकआउट है एक बड़ा, वो यहां पर आया। स्टॉक उसके बाद अराउंड 20-30% तक मूव करा, 40% तक मूव करा और वापस से एक कंसोलिडेशन आ गया। तो देखिए ये आपका फर्स्ट बेस हुआ। इसके बाद एक सेकंड रेस्टिंग पीरियड जो है वो हमको यहाँ पे देखने को मिला, तो ये एक सेकंड बेस हो गया। अब ये बेसिस होता क्या है, देखिए जब भी स्टॉक एक अप ट्रेंड में होता है तो अप ट्रेंड ऐसी नहीं होती कि स्टॉक कंटिन्यूअस यूं ही चलते जाएगा, स्टॉक बीच में रेस्ट लेता है, स्टॉक बीच में बेसिस फॉर्म करता है और वही बेसिस आपको ये क्लू देते हैं कि ओवरऑल ट्रेंड में क्या आप जल्दी है या आप ट्रेंड में लेट है। सिंपल सा मतलब कि क्या आप स्टॉक सही टाइम पे एक अच्छे जल्दी पकड़ पा रहे हैं या बहुत लेट है स्टॉक में, जहां सबको स्टोरी पता है, हर एक बुलिश है कंपनी पे, बहुत ही क्लीन सब कुछ लग रहा है वहां पर। यूजुअली जब सेकंड केस होता है, जब सबको पता पड़ जाता है, बहुत ऑब्वियस स्टोरी हो जाती है, वहां पे जाकर स्टॉक यूजुअली टॉप आउट हो जाता है। ऐसा यूजुअली हमको फोर्थ या फिफ्थ बेस के बाद देखने को मिलता है। तो जो अर्ली बेस होते हैं वो वन टू होते हैं, थर्ड बेस में कभी वर्कआउट करता है कभी नहीं करता है, फोर्थ और फिफ्थ में सक्सेस के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं और वहां से एक एक्सपेक्टेशन की बहुत अच्छा कुछ होगा वो कम होता है। तो यहाँ पे हम फर्स्ट सेकेंड ये देखिए हम तो ये थर्ड बेस है, ये हम अगर देखेंगे तो ये एक फोर्थ बेस जैसा लगता है, बट यहाँ पे काफी अप्स एंड डाउन है, एक प्रॉपर बेस का कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे नहीं है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड और हम यहाँ पे देखेंगे तो ये फोर्थ एक बेस हमको दिख रहा है। अब हम देखें कि ओवरऑल प्राइस साइकिल किस तरीके से वर्क कर रही है। तो बेस काउंटिंग से हमको पहले ये समझ में आया कि चार बार स्टॉक ने यहाँ पे रेस्ट लिया है। अब देखिए क्या होता है ना, जब भी स्टॉक ऐसे नीचे गिरता है, ये रेस्ट लेता है तो बहुत ऑब्वियस हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे अगर हम देखें स्टॉक ने रेस्ट लिया, लोगों ने खरीदा, वो इमीडिएट प्रॉफिट पे आ गए। फिर यहाँ पे स्टॉक ने डिप लिया, लोगों ने खरीदा, इमीडिएट वापस से प्रॉफिट पे आ गए। फिर यहाँ पे स्टॉक थोड़ा डिप करा, लोगों ने फिर खरीदा, फिर इमीडिएटली प्रॉफिट पे आ गए। आपको क्या लगता है ऐसा क्या यूनिवर्सली हमेशा सौ साल तक चलता रहेगा? नहीं, ऐसा नहीं चलता है। ट्रेंड्स बहुत जब ऑब्वियस हो जाती है तब फिर होता है स्टॉक में टॉपिंग। इसके बाद वापस से एक और बार यहाँ पे डिप आया, फिर यहाँ पे खरीदा। तो आपको दिखेगा कि तीन चार बार, ये भी एक तरीका है मेजर करने का कि जब तीन चार बार चीज बहुत ऑब्वियस लगने लग जाए कि हर बार गिरेगा खरीदो प्रॉफिट, गिरेगा खरीदो प्रॉफिट, गिरेगा खरीदो प्रॉफिट, तीन चार बार ऐसा हो जाता है, उसके बाद स्टॉक बहुत लेट स्टेज में आ जाता है। और वैसा ही हमको यहाँ पे देखने को मिला। चलिए यहाँ पे एक और चीज की बात करते हैं। लेट बेस तो हमको समझ में आ गया, लेट ट्रेंड। बात करते हैं एक पैटर्न की जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था, नाम है head and shoulder pattern. Same वही पैटर्न आपको वापस यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो अगर हम यहाँ देखें तो ये पर्टिकुलर एक नेकलाइन है और हेड एंड शोल्डर बिल्कुल जैसे कि हेड और शोल्डर होता है वैसा दिखता है। ये एक शोल्डर, ये एक हेड और ये एक शोल्डर। ये एक फाइनल नेकलाइन होती है जो कि फुल कंफर्म कर रही है कि यहाँ स्टॉक टॉप आउट हो गया है। देखिए हेड एंड शोल्डर पैटर्न पहले भी जैसे मैंने बताया, जब भी स्टॉक प्राइस का स्ट्रक्चर चेंज होता है, एक हायर हाई एक हायर लोज जो यूजुअली बनते जाते हैं यहाँ से, वो स्ट्रक्चर जब चेंज होता है तब हेड एंड शोल्डर बहुत बार दिखता है और इसका इंटेंसिटी काफी सीरियस होता है। देखिए हम तो यहाँ पे एक फाइनल ब्रेकडाउन फिर इस हेड एंड शोल्डर का भी आ गया था। तो लेट स्टेज में स्टॉक है, सात गुना ऑलरेडी हो गया है, चीजें बहुत ऑब्वियस है और साथ में हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी यहाँ पे बन रहा है और उसका ब्रेकडाउन भी हो गया है। तो ये सिग्निफाई कर रहा है कि यहाँ पर स्टॉक टॉप आउट हो गया है, प्राइस स्ट्रक्चर जो है वो चेंज हो गया है, ट्रेंड यहाँ से रिवर्स हो गई है। अब देखिए उसके बाद क्या हुआ, स्टॉक गया इस पर्टिकुलर ब्रेकडाउन से अराउंड 34% तक नीचे और अभी वापस ऊपर की साइड आ रहा है। तो अब यहाँ पे क्या करना चाहिए, क्या ये ऊपर आ रहा है तो ये एक अपॉर्चुनिटी है? नहीं, यहाँ ही लोग गलती करते हैं। वो क्या करते हैं कि बिना कंटेक्स्ट के, क्योंकि स्टॉक यहाँ से थोड़ा ऊपर आया, उनको लगता है कि अब एक नया बुल रन चालू हो गया है स्टॉक में, जबकि वो गलत होते हैं। स्टॉक जिस तरीके से ऊपर चलते हैं उसी तरीके से नीचे भी आते हैं। स्टॉक अगर अप ट्रेंड के टाइम पे Moving Averages से सपोर्ट लेता है तो डाउन ट्रेंड के टाइम पे Moving Averages से रेजिस्टेंस लेता है। तो हाई चांसेस है कि ये स्टॉक यहाँ से फिर कुछ इस तरीके से नीचे की साइड चले जाएगा। तो ये एक अपॉर्चुनिटी है स्टॉक से एग्जिट करने की, अगर आपको मेरी चीजें समझ में आ रही है तो ही। और मैं आपको बता दूं, disclaimer, this is not an investment advice. आपका जो भी फाइनल डिसीजन है वो आप खुद ही लीजिए। तो अगर आपको एनालिसिस समझ में आया है तो आप डिसीजन लीजिए, अगर नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, वेट करिए, टाइम के साथ साथ वैसे भी समझ आ ही जाता है। अब आगे ये स्टॉक को लेना कब चाहिए? सर आपने ये तो बता दिया स्टॉक से दूर रहे, तो फिर ले कब हम? तो स्टॉक को आपको तब लेना चाहिए जब आपको ट्रेंड रिवर्सल के साइन मिले। तो स्टॉक अगर ऐसा चलता जाता है, जब भी इसका स्ट्रक्चर तोड़ेगा, जिस तरीके से आपको हेड एंड शोल्डर मिला है उसी तरीके से आपको बॉटम पे एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर मिल जाएगा, जो कि कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। जिस तरीके से हेड एंड शोल्डर ये बताता है कि स्टॉक का ट्रेंड चेंज हो रहा है, इनवर्स हेड एंड शोल्डर भी आपको यही बताता है कि स्टॉक का ट्रेंड चेंज हो रहा है। तो उस तरीके के साइंस का आपको वेट करना पड़ेगा। जब भी वो आएगा, जो भी लेवल से आएगा, वहां से स्टॉक को खरीदने का एक आइडियल टाइम होता है। अभी स्टॉक एक नो मनी जोन में है और अगर आप लेते हैं तो यहाँ पे लॉस होने के ज्यादा चांसेस लगते हैं। तो ये है acrysil लिमिटेड का फुल एनालिसिस। अगर आपको एनालिसिस अच्छा लगा हो तो कमेंट में जरूर बताइएगा और साथ में ही आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं जिसका नाम है Equialpha_Stocks। आपको काफी सारा इंसाइट्स यहाँ पे डे टू डे बेसिस पे मिल जाएंगे, तो चैनल को ज्वाइन जरूर करिएगा। और अगर आपको एनालिसिस अच्छा लग रहा है, प्राइस साइकिल्स के बारे में और डिटेल में समझना है तो आप हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जिसपे कि मेंबरशिप्स, फ्री मोमेंटम कोर्स दोनों अपलोडेड है। आप उसे एक्सप्लोर करके अपनी जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये है कंप्लीट एनालिसिस acrysil लिमिटेड का। क्या लगता है आपको acrysil के बारे में कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। Thank you for watching. CA Devang Maheshwari.